के बड़े ताऊजी का निधन हो गया था और उनकी तेरहवीं में शामिल होने के लिए सभी परिवारजनों को बुलाया गया था। दिव्या जी के मना करने के बावजूद उनके पति ने उन्हें समझाया कि ये केवल एक दिन का ही तो मामला है, शाम तक सबसे मिलकर दावत खाकर लौट आएंगे। गांव जाने का विचार दिव्या जी को बिल्कुल पसंद नहीं था, लेकिन पति के जोर देने पर उन्होंने तय किया कि वे बच्चों को साथ लेकर केवल एक दिन के लिए गांव जाएगी। वे ये सोच रही थी कि गांव में ना तो सही से बिजली की व्यवस्था होगी, ना साफ पानी और मच्छरों की बहुत ही वहाँ पे गड़बड़ाहट रहेगी। लेकिन पति की बात मानकर वे अपने दोनों बच्चों के साथ गांव पहुंच गई। गांव का माहौल और वहां की प्राकृतिक सुंदरता देखकर उनकी आंखें खुली की खुली रह गई। जैसे ही वे ताऊजी के घर में घुसी, सबसे पहले एक शानदार बगीचा देखा जो उनके पूरे शहरी घर से भी बड़ा और खूबसूरत था। बगीचे में तरह तरह के फूल और पेड़ लगे हुए थे। वे सोचने लगी कि जहां वे शहर में बालकनी में छोटे छोटे गमलों में पौधे रखती है, वहां खड़े होने की भी जगह नहीं होती और यहाँ इतने बड़े बगीचे में ना जाने कितनी तरह के पौधे है, खुला खुला और ताजगी से भरा हुआ। घर में दाखिल होते ही दिव्या जी ने देखा कि वहां की रसोई बहुत बड़ी और सजी सवरी थी, जिसमें दो दो एसी लगा हुआ था और कई आधुनिक उपकरण भी रखे थे। ये देखकर वे आश्चर्यचकित हो गए। उनके बच्चे भी माँ से बोले बिना नहीं रह सके।
मम्मा, यहाँ की रसोई तो हमारी शहर वाली रसोई से बहुत बड़ी है। हम वहाँ एक साथ खड़े भी नहीं हो सकते और यहाँ तो पूरी खुली जगह है।
बच्चों के इस सवाल ने दिव्या जी को और सोचने पर मजबूर कर दिया। जब दिव्या जी ने घर की अन्य औरतों को देखा तो वे भी भला की खूबसूरत दिख रही थी। वे गांव की पारंपरिक वेशभूषणों में थी, साड़ी में सजी हुई, कमर में चांदी के सुंदर गहने पहने हुए। उनका ये रूप देखकर दिव्या जी ने सोचा कि कैसे ये महिलाएं रोज इतना काम करके भी इतनी खूबसूरत कैसे लग सकती है। पशुओं की देखभाल करना, चूल्हे पर खाना पकाना, फिर भी इतनी सुंदर और दमकती हुई लग सकती है। उनके चेहरे की चमक और हाथों की मुलायमता देखकर दिव्या जी हैरान रह गए।
उन्होंने मन ही मन सोचा कि शहर में तो मैं इतनी सुविधाओं के बावजूद मैनिक्योर पेडिक्योर करवाती हूँ और फिर भी मेरे हाथ इनकी तरह सुंदर और मुलायम नहीं है। मैं तो हर महीने फेशियल करवाती हूँ और फिर भी मेरे चेहरे पर झुर्रियाँ आ रही है और यहाँ मेरी जेठानी मुझसे भी उम्र में बड़ी होते हुए भी कितनी सुंदर लगती है। दिव्या जी को समझ आने लगा कि सादगी और स्वाभाविकता का अपना एक अलग ही आकर्षण होता है, जिसे ना तो आधुनिकता छू सकती है और ना ही कोई महंगी सुंदरता क्रीम। उनकी आंखें ये देखकर चमक उठी कि कैसे इन महिलाओं का सौंदर्य सादगी में ही छुपा है। शाम को सबने मिलकर तेरहवीं की दावत में भोजन किया। तेरहवीं का माहौल कुछ भावुक भी था, लेकिन ताऊ जी के घर की सजावट और उनके बच्चों की आत्मता ने सबको सहज बना रखा। दिव्या जी ने देखा कि तेरहवीं की इस परंपरा में कितना अपनापन और एकता है। ये लोग शहर की भागदौड़ से दूर एक दूसरे के साथ मिलजुल कर ऐसे रहते हैं जैसे किसी के बिना उनका घर अधूरा है। खाने के बाद जब सब वापसी की तैयारी में लगे थे तो दिव्या जी ने पति ने मुस्कुराते हुए उनसे कहा, चलिए घर चलते हैं, अब यहाँ रुककर क्या करेंगे? यहाँ की सुविधाएं तो आपको नहीं भाती। ये कहते हुए उन्होंने कार की चाबी निकाल ली, लेकिन उनके बच्चे ने कहा,
पापा आप घर जाओ, पर हम यहाँ कुछ दिन रुकना चाहते हैं। अभी हमारी छुट्टियाँ भी बाकी है और हमें यहाँ बहुत मज़ा आ रहा है।
ये सुनकर दिव्या जी के पति हंस पड़े और उन्होंने अपनी पत्नी की तरफ देखा जैसे पूछ रहे हो, तुम भी क्या यहाँ रुकने का सोच रही हो? दिव्या जी हल्की सी मुस्कान के साथ बोली,
हाँ, मैं भी यहाँ कुछ दिन और रहना चाहती हूँ। इस माहौल में एक अलग ही सुकून है। शायद इतने सालों में जो मैं महसूस नहीं कर पाई वो यहाँ की सादगी में मिला है।
दिव्या जी ने अपनी सास, ननद और देवरानी से नई बातें सीखी, ग्रामीण जीवन का आनंद लिया और महसूस किया कि जीवन में असली संतोष और खुशी भौतिक सुविधाओं में नहीं, बल्कि सादगी और अपनेपन में छिपा है। अब दिव्या जी का शहर जीवन का नजरिया भी बदल चुका है। उन्हें एहसास हुआ कि ऐसा सब कुछ नहीं होता।
असली मूल्य रिश्तों का होता है, आत्मीयता का होता है, जिसे उन्होंने गांव में अपने परिजनों के साथ रहकर पाया। गांव में बिताए कुछ दिनों ने उन्होंने आत्मनिरीक्षण करने का मौका दिया और इस बात को समझाया कि खुशहाल जीवन के लिए सिर्फ धन दौलत नहीं, बल्कि अपनों का साथ और अपनापन ही असली दौलत है।